हेलो डियर कैंडिडेट, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। फ्रेंड्स, बात करते हैं रसायन विज्ञान की। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जो भी UP TET, C TET, super TET अथवा जो भी साइंस एग्जाम्स में पूछी जाती है तो वहाँ पर एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा संख्या में पूछे जाते हैं। तो इसी क्रम में मैंने जो है एनसीईआरटी का ये जो है कंप्लीट जो है ऑब्जेक्टिव जो भी आपके क्वेश्चन बनते हैं, ये टेंथ क्लास की जो है क्वेश्चन है, तो वहाँ से मैंने ये बुक से लिए हैं। तो ये सभी क्वेश्चंस को देखेंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाला चैप्टर है आपका जो है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, तो फर्स्ट वाले जो है लेसन फर्स्ट से यहाँ पर जो है क्वेश्चन है, तो पहले उनको देखेंगे। ऐसे धीरे धीरे करके हम लोग सभी चैप्टर्स के क्वेश्चन को देखेंगे। तो फ्रेंड्स शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रयुक्त होता है, तो यहाँ पर कौन सा प्रयुक्त होता है आपको बताना है। फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ए जी सी एल, यानी कि सिल्वर, सिल्वर क्लोराइड जो होता है वो श्याम श्वेत फोटोग्राफी में इसका जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन असत्य है। आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है वो असत्य है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए गए, पहले आपको रिएक्शन दिए हैं, आपको रिएक्शन देखना है टू पी वी ओ, और यहाँ पर जो है कार्बन से इसकी जो है क्रिया हो रही है और पी टू पी वी और सी ओ टू जो है बन रहा है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, सीसा अपचयित हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है, कार्बन उपचयित हो रहा है, लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपको कथन जो है असत्य पूछा है। और फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि जो अपचयन है और अप-, उपचयन में फ़र्क क्या होता है। जो उपचयन होता है उसे ही ऑक्सीडेशन कहा जाता है, ऑक्सीडेशन को ही हिंदी में जो है उपचयन कहा जाता है। ऑक्सीडेशन होता क्या है कि जब ऑक्सीकरण होता है तो उसमें जो है पदार्थ से ऑक्सीजन का योग होता है, यानी कि जो कोई पदार्थ है उससे ऑक्सीजन जुड़ती है तो उसे ऑक्सीडेशन अथवा जो है उपचयन कहा जाता है। अथवा जो है हाइड्रोजन का ह्रास हो, हाइड्रोजन का ह्रास हो अथवा ऑक्सीजन का संयोग हो तो वो क्रिया जो है ऑक्सीडेशन कहलाती है। और अपचयन क्या होता है, अपचयन का मतलब होता है रिडक्शन। अपने अपचयन का मतलब जो होता है वो होता है रिडक्शन, यानी कि किसी भी पदार्थ से हाइड्रोजन जो है प्लस हो रहा हो और जो है वहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है पदार्थ यानी कि हाइड्रोजन जो है प्लस हो रहा हो अथवा जो है ऑक्सीजन जो है वो निकल रहा हो, ऑक्सीजन जो है निकल रहा हो अथवा जो है हाइड्रोजन उससे जुड़ रहा हो, तो वो क्रिया आपकी जो है अपचयन यानी कि रिडक्शन कहलाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा जो है A number option. A number option जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट और सेकंड जो है ये असत्य है, बाकी के आपके जो है सत्य हैं। यहाँ पर आपको पहले इनका जो है कंफ्यूजन दूर करना है। नेक्स्ट है two F E two sorry F E two O three plus two A L और यहाँ पर आपको ये रिएक्शन दी गई है A L two O three plus two F E. तो यहाँ पर जो है आपको ऊपर दी गई अपक्रिया किस प्रकार की है ये बताना है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा फ्रेंड्स डी नंबर। ऊपर दी गई जो अपक्रिया है वो विस्थापन अपक्रिया है। विस्थापन अपक्रिया में होता क्या है फ्रेंड्स, जो विस्थापन अपक्रियाएं होती हैं इसमें जो है ऐसी अपक्रियाएं जिसमें अधिक अपक्रियाशील पदार्थ कम अपक्रियाशील पदार्थ को यौगिक से अलग कर देता है, यानी कि जो कोई पदार्थ ऐसा हो जो अधिक अपक्रियाशील हो तो वो क्या करता है, दूसरे पदार्थ को उस पदार्थ से अलग कर देता है, तो वो विस्थापन अपक्रिया होती है। तो यहाँ पर जो है आपका डी नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, सही उत्तर पर निशान लगाइए। तो यहाँ पर क्या होगा कि लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड जो है बनता है। तो यहाँ पर आपका ए नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है। तो लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र जो होता है वो P V N O three और जो है टू, ये होता है लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तेल के नमूनों को लंबे समय तक ताज़ा बनाए रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हीलियम और नाइट्रोजन जो है वो तेल के नमूनों को लंबे समय तक ताज़ा बनाए रखने के लिए इनका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रक्रिया जिसके कारण चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ जाती है कही जाती है, तो इस प्रक्रिया को संक्षारण कहा जाता है। यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल, आर्द्रता आदि के संपर्क में आती है तब ये संक्षारित होती है और इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। जैसे लोहे में जंग लगना और चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत का चढ़ना, ये सभी संक्षारण की क्रियाएं होती हैं। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा प्रविस्थापनीय अभिक्रिया देता है? तो कौन सा प्रविस्थापनीय अभिक्रिया देता है? तो सिल्वर नाइट्रेट विलयन एवं कॉपर धातु जो है, डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके यदि आप जो है जूनियर की जो पर जूनियर का टेट होता है उसकी तैयारी कर रहे हैं, जूनियर टेट में ऐसे ही साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अथवा जो है सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं या किसी अदर ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पर साइंस पूछा जाता है, तो आपको ये वीडियो बहुत ही हेल्प करेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ऐसे वीडियो आपको कंटिन्यू प्रोवाइड किए जाते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिप्स की थैली में भरी जाने वाली गैस है, तो चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी होती है? तो फ्रेंड्स आपका डी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो बी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन जो है नाइट्रोजन गैस जो होती है वो चिप्स की थैली में भरी होती है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है संगमरमर का रासायनिक सूत्र। तो संगमरमर का जो रासायनिक सूत्र होता है वो क्या होता है आपको ये बताना है। यहाँ पर फ्रेंड्स सही आंसर होगा calcium carbonate C A C O three. तो ये जो है संगमरमर होता है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो फर्स्ट वाला चैप्टर था उसके जो क्वेश्चन थे ऑब्जेक्टिव वो कंप्लीट हो गए हैं। अब हम लोग देखेंगे अम्ल, क्षारक एवं लवण से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को। तो अपना जो है पहला क्वेश्चन है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच संभवतः क्या होगा? तो कोई विलयन ऐसा है जो लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच जो है दस होगा। डी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। सल्फर डाइऑक्साइड की बात की जाए तो इसका जलीय विलयन जो है वो अम्लीय होता है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपच को, अपच का उपचार, यानी कि जब किसी प्रकार की जो डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है तो उसका उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का प्रयोग होता है? तो यहाँ पर जो है एंटीसिड प्रति अम्ल जो है इसका यूज होता है। सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्षारीय विलयन का पीएच। तो क्षारीय विलयन जो होता है उसका पीएच क्या होता है? तो यहाँ डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सात से अधिक होता है। जो पीएच मान होते हैं वो आपके वन से लेके जो है चौदह तक जो है होते हैं और यहाँ पर आपको जो है जीरो होगा और यहाँ से जो सात से यहाँ सॉरी यहाँ पर आपका जो है सात से लेके चौदह तक के जो आपके एक से लेके चौदह तक मान होते हैं, जो सेवन होता है, सेवन जो होता है ये उदासीन होता है, उदासीन होता है। और जब सेवन से कम होगा तो ये होगा अम्लीय, अम्लीय होगा। और सेवन से अधिक जाएगा तो इस साइड वाले होंगे ये सभी क्षारीय, इस साइड के सभी आपके क्षारीय होंगे। और जो सेवन होगा ये आपका उदासीन होगा। इतनी बात आपको याद रखनी है। यही होता है आपका पीएच टेबल, पीएच स्केल जो होता है यही होता है। तो क्षारीय विलयन का जो पीएच होगा तो आपका जो है सात से अधिक होगा, ये बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है दांत के इनेमल में कैल्शियम फॉस्फेट होता है, इसकी प्रकृति है, तो इसकी प्रकृति जो है वो क्षारकीय होती है। ए नंबर ऑप्शन आपका फ्रेंड्स बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है पाचन के दौरान उत्पन्न जठर रस की पीएच होती है, तो पाचन के दौरान जो है जो जठर रस होता है उसकी पीएच सात से कम होती है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है शुद्ध जल का पीएच, तो शुद्ध जल का जो पीएच होता है वो कितना होता है ये आपको बताना है। फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन जो है सात होता है, यानी कि शुद्ध जल जो होता है वो उदासीन होता है, ना अम्लीय होता है ना क्षारीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है H two S O four के जलीय विलयन का पीएच मान होता है, तो H two S O four का जो जलीय विलयन होता है ये अम्लीय होता है, यानी कि सात से कम होता है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है प्रबल अम्ल के जलीय विलयन में किसका आधिक्य होता है? तो प्रबल अम्ल के जलीय विलयन में किसका आधिक्य होता है? तो H plus आयनों का जो है आधिक्य होता है। यहाँ पर आपका ए नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है, तो कौन सा पदार्थ जो है उपयोगी है? तो ये विरंजक चूर्ण यानी कि ब्लीचिंग पाउडर जिसे बोला जाता है। और ब्लीचिंग पाउडर की बात की जाए तो ब्लीचिंग पाउडर जो होता है इसका जो उपयोग होता है वो जो रोगाणुजनक होता है, यानी कि जो पानी को जीवाणु रहित करने के लिए, इसके साथ साथ कपड़ों को साफ करने के लिए भी जो है इसका जो है यूज होता है। और विरंजक चूर्ण की बात की जाए तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो सी ए ओ और सी एल टू जो है इसका जो है फॉर्मूला होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एक बिलियन में हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रण वन गुणा दस पे पावर जो है माइनस बारह मोल प्रति लीटर है, इस विलयन का पीएच मान होगा। तो इस विलयन का जो पीएच मान होगा वो दो होगा। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स बात करते हैं निम्नलिखित में से अम्लीय लवण, बारह नंबर क्वेश्चन है, तो निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है, तो अम्लीय लवण जो है इसमें से कौन है? यहाँ पर आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा B number option, N A H S O four जो है ये आपका अम्लीय लवण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल विद्युत अपघट्य नहीं है? तो प्रबल विद्युत अपघट्य कौन सा नहीं है? तो यहाँ बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सोडियम एसीटेट। फ्रेंड्स हम लोग जो भी एनसीईआरटी के महत्वपूर्ण रसायन विज्ञान के क्वेश्चन हैं जो कि आपके जो है एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उन सभी क्वेश्चन को देख लेंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन आपके UP TET, C TET, super TET तथा जिस भी जो एग्जाम में साइंस पूछी जाती है वहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना है। और फ्रेंड्स यहाँ से आपको एग्जाम में अच्छे खासे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से कौन सा कथन उदासीन घोल के लिए असत्य है? तो उदासीन घोल के लिए कौन सा कथन जो है वो असत्य है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका जो है पीएच मान जो है वो शून्य, पीएच का मान शून्य, तो उदासीन घोल जो होता है तो उसका पीएच मान जो होता है वो सात होगा। तो यहाँ पर उदासीन मान जो है वो यहाँ पर असत्य पूछा है, तो पीएच मान शून्य नहीं होता है क्योंकि वन से लेकर चौदह तक जो है पीएच मान होते हैं और सात से ऊपर वाले जो हैं वो आपके क्षारीय होते हैं, सात से कम वाले अम्लीय होते हैं। तो यहाँ पर उदासीन का सात हो जाएगा। नेक्स्ट है एसिटिक अम्ल में कितने अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु होते हैं? तो एसिटिक अम्ल की बात की जाए तो इसमें जो है आपके वन जो है ए नंबर ऑप्शन जो है वन अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु होते हैं। नेक्स्ट है आपका क्षारीय विलयन में फिनॉल फिथेलिन सूचक का रंग होता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन जो है लाल जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक विलयन में हाइड्रोजन आयन का सांद्रण एक गुणा दस पे घात माइनस सात मोल माइनस लीटर, मोल प्रति लीटर है, विलयन का पीएच होगा। तो इस विलयन का जो है पीएच कितना होगा? तो यहाँ पर जो है इसका पीएच जो है सेवन होगा। बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की अधिकता से प्रवाहित करने पर प्राप्त होने वाला पदार्थ है। यानी कि सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस की अधिकता से प्रवाहित करने पर प्राप्त होने वाला पदार्थ कौन सा होता है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा फ्रेंड्स जो है C number N A H C O three जो है ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर जो है इसकी बात की जाए तो यहाँ पर आपसे कहा गया है सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड जब जो प्रवाहित की जाती है तो आपकी जो है प्राप्त होने वाला पदार्थ जो है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट होगा। यहाँ पर आपका जो है D number, C number option जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है अम्लीय विलयन का पीएच मान। अम्लीय विलयन का पीएच मान की बात की जाए तो जो अम्लीय होते हैं उनका जो है सात से कम होता है, तो बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या बतानी है। तो यहाँ पर जो है इसमें जो है दो होती है, ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में दुर्बल अम्ल है, तो कौन सा जो है वो दुर्बल अम्ल है ये आपको बताना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो है एच सी एन जो है दुर्बल अम्ल है, बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एक विलयन का पीएच मान पाँच है, यह विलयन है, तो जिसका पीएच मान पाँच है वो विलयन कैसा होगा, तो वह विलयन जो है अम्लीय होगा क्योंकि जो है सात से कम सभी अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन होता है। सोडियम कार्बोनेट की बात की जाए तो इसका जो विलयन होता है वो क्षारीय होता है, सी नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी विलयन का पीएच सात है, यह विलयन होगा, तो किसी विलयन का जो पीएच सात है यह विलयन कैसा होगा, तो उदासीन होगा। ये आपको अभी मैंने पीएच स्केल पे दिखाया था। सी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो विरंजक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अपक्रिया से जो गैस निकलती है तो वो कौन सी गैस निकलती है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा यहाँ पर क्लोरीन गैस जो है ये निकलती है। सी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही होगा। जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ, तो जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए अभी आपको मैंने जो है बताया था कि विरंजक चूर्ण यानी कि जो ब्लीचिंग पाउडर होता है इसका जो है यूज किया जाता है। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धावन सोडा का रासायनिक सूत्र पूछा है, तो धावन सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three और into ten H two O इसका जो है फॉर्मूला होता है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर खाने के सोडा का रासायनिक सूत्र, तो खाने के सोडे की रासायनिक सूत्र की बात की जाए तो यहाँ पर N A H C O three जो है बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की शक्ति ten power minus two newton है, इस विलयन का पीएच मान होगा। तो इस विलयन का जो पीएच मान होगा वो क्या होगा? तो यहाँ पर जो है आपका बी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, एसिटिक अम्ल का दुर्बल अम्ल है क्योंकि एसिटिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है क्योंकि, तो यहाँ पर जो है इसके आयन की मात्रा जो है वो कम होती है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विलयन का पीएच मान तीन है, विलयन है, तो जब किसी विलयन का पीएच मान तीन है तो आप आसानी से बता सकते हैं कि वो जो है एक अम्लीय विलयन है क्योंकि इसका पीएच मान जो है सात से कम है। नेक्स्ट है, क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है, क्षारक के साथ हल्दी का रंग जो है ये भूरा लाल होता है। तो यहाँ पर जो है आपका जो है सी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान। तो अम्लीय वर्षा का जो जल होता है वो अम्लीय होता है, 5.2 जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है यहाँ पर, तो अब जो है आपका जो अम्ल क्षार लवण वाला चैप्टर था वो समाप्त हो गया है और अब जो हमारे क्वेश्चन है वो धातु एवं अधातु से संबंधित हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं, धातु अधातु से लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? तो इनमें से कौन सी विधि उपयुक्त है? तो यहाँ पर ग्रीस लगाकर, पेंट लगाकर, जिंक की परत चढ़ाकर। तो जो है लोहे को जंग से बचाने के लिए ये सभी जो है किए जाते हैं। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए डिब्बों में जिंक के स्थान पर टिन का लेपन होता है क्योंकि, तो क्यों होता है? तो टिन की अपेक्षाकृत कम अपक्रियाशील होता है। जो टिन की अपेक्षाकृत यह जो है जिंक जो है वो कम अपक्रियाशील होता है, इसलिए जो है इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ समान ताप पर ही अपक्रिया कर लेती है? तो कौन सी धातु जो है वो समान ताप पर ही अपक्रिया कर लेती है? तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को पता होगा सोडियम ये जो है केरोसिन में रखा जाता है इस और ये जल के साथ अपक्रिया कर लेता है। केरोसिन का के लिए जी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, सोडियम के लिए सॉरी केरोसिन यानी कि मिट्टी के तेल में जो है सोडियम को रखा जाता है क्योंकि ये जल से क्रिया कर लेता है। नेक्स्ट है अमलगम होते हैं, तो अमलगम जो है ये मिश्र धातु होते हैं। बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्ता धातु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करके कौन सी गैस निष्कासित करती है? तो जस्ता धातु जो होती है ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस जो है निष्कासित करती है। सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी धातु ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस निकालती है? तो ये जो है पोटेशियम, इसका जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित करती है? तो यहाँ पर जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा जिंक, जेड जेड एन यानी कि जिंक जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती? तो ऐसी धातु का नाम जो है कॉपर है, यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो अम्ल में से क्रिया कर, अम्ल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस विस्थापित करने वाली धातु, तो अम्ल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस विस्थापित करने वाली जो धातु है वो आपकी जिंक है, जेड एन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपर यानी कि तांबा का अयस्क है, तो तांबा का अयस्क जो है वो कौन सा है ये आपको बताना है। मेलेकाइट जो है बी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, पाइराइट अयस्क को वायु में गर्म करके सल्फर को दूर करने की क्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर जो है आपका सही आंसर क्या होगा? तो ये बी नंबर भर्जन क्रिया जो है ये बोली जाती है। आपको पायराइट अयस्क को वायु में गर्म करके सल्फर जब दूर किया जाता है तो इस क्रिया को भर्जन क्रिया कहा जाता है। नेक्स्ट है, मैट में मुख्यतः होता है, तो मैट में मुख्यतः क्या होता है ये आपको बताना है। फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा सी you to S व F E S, B C number option जो है बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तनु अम्ल के साथ सहयोग करके हाइड्रोजन गैस निकालता है? तो कौन सा ऐसा तत्व है? तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो सही आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन यानी कि जस्ता यानी कि जिंक जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र है, तो ताम्र जो ग्लांस है इसे ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र जो है वो आपका होता है C U two S, A number option आपका फ्रेंड्स बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो क्लोराइड अयस्क का उदाहरण है, क्लोराइड अयस्क का उदाहरण बताना है। तो हॉर्न सिल्वर जो है ये आपका क्लोराइड अयस्क का उदाहरण है, डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कैल्कोसाइट अयस्क है, तो कैल्कोसाइट अयस्क किसका है? यहाँ पर फ्रेंड्स आपका सही आंसर होगा कॉपर का, डी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं होती है? तो फ्रेंड्स जर्मन जो जर्मन सिल्वर होती है इसमें कौन सी धातु नहीं होती है ये आपको बताना है। तो इसमें जो है एजी यानी कि सिल्वर नहीं होता है जर्मन सिल्वर में।
सी नंबर ऑप्शन आपका फ्रेंड्स बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है फफोलेदार तांबे में कॉपर का प्रतिशत मात्रा है। तो फफोलेदार जो है तांबे की बात की जाए तो इसमें जो है आपका पूछा गया है कॉपर का प्रतिशत जो है वो कितना होता है, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो आपका होगा 98 परसेंट जो है, इसका ए नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है पीतल है, तो पीतल क्या है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि पीतल क्या है। तो यहाँ पर जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन जो है पीतल जो होती है वो एक मिश्र धातु होती है, और किसकी मिश्र धातु होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो पीतल जो होता है ये कॉपर प्लस जिंक का जो है मिक्सचर होता है। इसमें बात की जाए यदि जो है कॉपर की, तो कॉपर जो है 60 से लेके जो है 80 परसेंट तक जो है आपका कॉपर होता है। जिंक जो है लगभग 20 से लेके 40 परसेंट तक जिंक होता है। तो कॉपर और जिंक का मिश्रण से जो है पीतल बनता है, ये एक मिश्र धातु है। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो वह प्रक्रिया जिसके कारण चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ जाती है कही जाती है। तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? यहाँ पर इस प्रक्रिया का जो सही आंसर होगा, सॉरी प्रक्रिया का नहीं, जो इसके ऊपर परत चढ़ जाती है तो वो जो है क्या बोला जाता है उसे, तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा फ्रेंड्स डी नंबर ऑप्शन, संक्षारण जो है इसको बोला जाता है। संक्षारण में होता क्या है कि लोहे में जैसे जंग लग जाती है, लोहे को जंग से बचाने के लिए इसमें गैल्वेनीकरण, मिश्र धातुएं, पेंट, स्नेहक और जो जो ऑयल वगैरह होता है उसको और पेंट जो है किया जाता है, और यही क्रिया संक्षारण कहलाती है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। तो फ्रेंड्स अब आपका जो चैप्टर है वो कार्बन एवं उनके उसके यौगिक जो है वो शुरू हो गया है। तो यहाँ पर इस चैप्टर से क्वेश्चन जो भी आपके महत्वपूर्ण बनते हैं तो उन सभी बहुविकल्पी क्वेश्चंस को देखेंगे। तो फ्रेंड्स आपका जो है पहला क्वेश्चन है एथेन का आणविक सूत्र। तो एथेन का जो आणविक सूत्र है वो क्या हो, सी टू एच टू है इसमें। तो इसमें क्या पूछा गया है कि आपके जो है छह संयोजक आबंध हैं और इसके साथ साथ सात संयोजक आबंध है, आठ सह संयोजक आबंध है, नौ सह संयोजक आबंध है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सेवन जो है सह संयोजक बंध होते हैं। इसमें बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है प्रोपेन का आणविक सूत्र सी थ्री एच एट इसमें, तो इसमें जो है इसमें भी आपको सह संयोजक बंध बताने हैं। तो इसमें जो है दस सह संयोजक आबंध होते हैं। ये आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो जा रही है तो इसका मतलब है, तो इसका क्या मतलब होता है फ्रेंड्स?
ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है। तो यहाँ पर जो है बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में कार्बन निम्नलिखित में से किस रूप में रहता है? तो वायुमंडल में जो कार्बन होता है वो अल्प मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में रहता है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बकमिंस्टर फुलरीन एक अपर रूप है। तो ये जो है किसका अपर रूप है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सही आंसर होगा बकमिंस्टर फुलरीन जो होता है वो कार्बन का जो है एक अपरूप होता है। सी नंबर ऑप्शन आपका फ्रेंड्स बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोपेन का रासायनिक सूत्र। तो प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन जो है सी थ्री एच एट जो है ये प्रोपेन का जो है रासायनिक सूत्र होता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, साबुन के अणु में होता है। साबुन के अणु में क्या होता है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा, फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन, जलरागी शीर्ष तथा जल विरागी फूच। ए नंबर जो है ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात की जाए साबुन की, तो साबुन जो होते हैं उच्च बसीय अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण जो है होते हैं उन्हीं को साबुन बोला जाता है। उच्च बसीय अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है यौगिक C H three C H two C H O का नाम बताना है। तो इसका नाम क्या होगा ये आपको बताना है। फ्रेंड्स ये जो होगा प्रोपेनल, प्रोपेनल जो है इसका सही आंसर होगा, क्योंकि इसमें जो है तीन कार्बन है, वो तो इस प्रकार से जब इसका जो है सूत्र बनेगा तो इसे प्रोपेनल बोला जाएगा। नेक्स्ट है प्रयोगशाला में सर्वप्रथम बनने वाला कार्बनिक यौगिक का नाम। तो प्रयोगशाला में सब सबसे पहले जो बनने वाला कार्बनिक यौगिक था उसका नाम जो है यूरिया है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा कार्बनिक यौगिक असंतृप्त यौगिक है? तो वो कौन सा कार्बनिक यौगिक है जो असंतृप्त यौगिक है? तो यहाँ पर जो है आपका फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर होगा एथिलीन जो है ये आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में सजातीय युग्म है, तो सजातीय युग्म कौन से हैं ये आपको बताना है। फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा एच सी एच ओ तथा C H three C H O, C number option आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है निम्नलिखित किस यौगिक में एल्कोहलीय समूह उपस्थित है? तो एल्कोहलीय समूह जो है किसमें उपस्थित है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स आपका जो सही आंसर क्या होगा? फ्रेंड्स सही आंसर आपका होगा यहाँ पर B number option C H three C H two O H जो है ये एल्कोहली समूह इसमें जो है उपस्थित है। ब्यूटेनोन में क्रियात्मक समूह है, तो ब्यूटेनोन में जो है कौन सा समूह होता है। तो यहाँ पर जो लास्ट का देखा जाता है, लास्ट का क्या आ रहा है, नॉन, तो यहाँ पर जो है कीटोन होगा, यानी कि सी डबल बॉन्ड ओ। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है जो है एसिटिक अम्ल का आई यू पी एस सी नाम बताना है। तो एसिटिक अम्ल का जो I P S C name होता है वो एथेनोइक होता है, अम्ल होता है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फॉर्मेल्डिहाइड का आई यू पी एस सी नाम बताना है। Friends I U P S C name जो है आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और ज़्यादातर सभी जो यूपी टेट की परीक्षा है उसमें एक नंबर का क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो आप इनको जरूर करके जाएं। तो इसे जो है मेथेनल बोला जाता है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एथिल एल्कोहल का I U P S I U P S C नाम। तो एथिल एल्कोहल का जो I U P S C name होता है ये एथेनॉल होता है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एसिटेल्डिहाइड का बताना है। तो एसिटेल्डिहाइड का जो I U P S C name होता है ये आपका होता है एथेनल। बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एसीटोन का जो है नाम बताना है। तो एसीटोन का जो नाम होता है आई यू पी ए सी, तो ये होता है आपका प्रोपेनोन। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है किस यौगिक में कीटोन समूह उपस्थित है। तो किसमें जो है कीटोन समूह उपस्थित है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो है इसमें आपका कीटोन समूह उपस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव, प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव जो है कौन होता है? तो मीथेन जो है आप सभी को पता है प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विवृत श्रृंखला यौगिक है। तो विवृत जो है श्रृंखला यौगिक कौन सा है ये आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ब्यूटेन टू। ब्यूटेन टू जो है ये विवृत श्रृंखला यौगिक है। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एसिटिक अम्ल में क्रियात्मक समूह है। तो एसिटिक अम्ल की बात की जाए तो इसमें क्रियात्मक समूह जो है सी ओ ओ एच जो है ये होता है। नेक्स्ट है आपका प्रोपेनल में क्रियात्मक समूह। तो प्रोपेनल की जो बात की जाए तो इसमें जो है क्रियात्मक समूह आपका होता है यहाँ पर C H O. A number option आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है C H three C O C H three C का जो है I U P S C name बताना है। तो इसका जो है I U P S C name बताना है। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा प्रे प्रोपेनोन जो है जो है इसका सही आंसर होगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एक एल्कोहल और अम्ल के साथ होने वाली अपक्रिया कहलाती है। तो एक एल्कोहल और अम्ल के साथ जो होने वाली अपक्रिया होती है उसे एस्टीकरण कहा जाता है। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से एल्डिहाइड है। तो बताना है निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो एल्डिहाइड है। तो यहाँ पर जो है आपका सही आंसर होगा मेथेनल। बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में असंतृप्त यौगिक है, तो इसमें से जो है कौन सा असंतृप्त यौगिक है? तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका सही आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन जो है ये असंतृप्त यौगिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, एल्कोहलों के विहाइड्रोजनीकरण से प्राप्त यौगिक होता है। तो यहाँ पर जो है आपका सही आंसर होगा एल्डिहाइड। सी नंबर ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन में नहीं होता है। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन में सी डबल बॉन्ड सी ये नहीं होता है। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका है, निम्नलिखित में असंतृप्त यौगिक है को तो कौन सा जो यौगिक है वो असंतृप्त है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में एल्काइन है। तो निम्नलिखित में से एल्काइन बतानी है। तो एल्काइन जो है यहाँ पर आपका जो है C three H four, D number option आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोपेनॉल है, प्रोपेनॉल बताना है कौन सा है? तो आपका C three H seven O H जो है ये प्रोपेनॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुन किस प्रकार का यौगिक है? तो साबुन जो है ये आपका एक लवण होता है और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था कि जो साबुन होते हैं वो उच्च वसी अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण होते हैं। तो यहाँ पर आपका सी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्टरों के क्षारीय जल अपघटन की क्रिया कहलाती है। तो एस्टरों के क्षारीय जल अपघटन की जो क्रिया होती है ये आपकी जो है साबुनीकरण कहलाती है। बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मृदु साबुन बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ है। तो मृदु सा, मृदु साबुन जो बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ होता है वो आपका कास्टिक पोटास होता है। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोडियम में झाग उत्पन्न करने वाला पदार्थ है। तो सोडियम में जो झाग उत्पन्न करने वाला पदार्थ है ये आपका रेजिन होता है। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथिलीन क्षारीय के एम एन ओ फोर से अभिक्रिया करके उत्पन्न करती है। तो क्या उत्पन्न करती है? यहाँ पर जो है ग्लाइकोल जो है ये उत्पन्न करती है। सी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, एल्यूमिनियम कार्बाइड पर जल की क्रिया द्वारा इनमें से कौन सा हाइड्रोकार्बन बनता है? तो इनमें से जो है आपका मीथेन बनता है। तो बी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अब हम लोग देखेंगे तत्वों की जो आवर्त आवर्त वर्गीकरण है, यानी कि जो आवर्त सारणी से संबंधित क्वेश्चन है, तो अब उनको देखेंगे यहाँ पर इसमें। तो ये आपका क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है। एल आई विकर्ण संबंध प्रकट करता है। तो लिथियम जो होता है वो किससे जो है अपना संबंध प्रकट करता है, ये आपको बताना है। तो लिथियम का जो संबंध होता है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका सही आंसर होगा डी नंबर। लिथियम जो होता है वो मैग्नीस मैग्नीशियम से अपना जो है जो है विकर्ण संबंध प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर जो है आपका सही ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा। लिथियम की बात की जाए तो लिथियम का जो परमाणु क्रमांक होता है वो आपका तीन होता है, ये बात भी आपको याद रखनी है। परमाणु क्रमांक जो है लिथियम का तीन होता है। नेक्स्ट है आधुनिक आवर्त नियम प्रतिपादन करने वाले वैज्ञानिक कौन हैं? तो जो आधुनिक आवर्त नियम है वो या आवर्त सारणी पूछी जाए तो ये मोजले ने दी थी। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक आवर्त वर्गीकरण का आधार क्या है? तो आधुनिक आवर्त वर्गीकरण की बात की जाए तो ये परमाणु क्रमांक के आधार पर बनाई गई है। बी नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तृतीय आवर्त का तत्व है। तो तृतीय आवर्त का जो है तत्व कौन सा है? तो इसमें जो है आपका सोडियम जो है सही हो जाएगा और यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विकर्ण संबंध के तत्व हैं। तो विकर्ण विकर्ण जो संबंध है इसका जो है जहाँ पर लिथियम मैग्नीशियम जो है एक दूसरे से विकर्ण संबंध प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में क्षारीय धातु है। तो निम्नलिखित में से कौन सी धातु जो है वो क्षारीय है, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो सोडियम है ये क्षारीय है, ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न तत्व में किसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे कम होती है? तो विद्युत ऋणात्मकता की बात की जाए तो विद्युत ऋणात्मकता जो है सोडियम की सबसे कम होती है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है? तो कौन सा जो अधिक है विद्युत ऋणात्मक, तो ब्रोमीन जो है ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, सी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है उभयधर्मी ऑक्साइड है। उभयधर्मी ऑक्साइड की बात की जाए तो फ्रेंड्स उभयधर्मी ऑक्साइड जो है A L two O three, C number option आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑक्सीजन की संयोजकता। तो ऑक्सीजन की संयोजकता की बात की जाए तो दो होती है, ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं निम्नलिखित में अम्लीय ऑक्साइड है, तो अम्लीय ऑक्साइड कौन सा है ये आपको बताना है। तो friends P two O five जो है ये अम्लीय ऑक्साइड है, डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एक तत्व एम के क्लोराइड का सूत्र एम सी एल टू है, इसके ऑक्साइड का सूत्र है। तो इसके ऑक्साइड का जो सूत्र होता है वो आपका होगा बी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट होगा जो है। नेक्स्ट है यूरेनियम है, तो यूरेनियम क्या है ये आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा अंतः संक्रमण धातु जो है आपका यूरेनियम है। और यूरेनियम की यदि बात की जाए तो यूरेनियम जो होता है ये एक्टिनाइड श्रेणी में आता है और इसका जो परमाणु क्रमांक होता है वो 92 होता है। परमाणु क्रमांक जो है 92 होता है और एक्टिनाइड श्रेणी का ये तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तत्व जो क्षारीय ऑक्साइड बनाता है, तो कौन सा तत्व ऐसा है जो क्षारीय ऑक्साइड बनाता है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो सही आंसर है वो क्या होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं और इन चार ऑप्शंस में से आपका जो है अठारह, सत्रह, चौदह, उन्नीस, तो तत्व जो क्षारीय ऑक्साइड बनाता है इसका सही आंसर आपका क्या होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो सही आंसर बिल्कुल होगा उन्नीस आपका जो है डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सर्वाधिक धन विद्युतीय तत्व है। तो सर्वाधिक धन विद्युतीय तत्व की बात की जाए तो पोटेशियम आपका जो है डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये सर्वाधिक धन विद्युतीय है। प्रारूपिक तत्व है तो प्रारूपिक तत्व की बात की जाए तो सोडियम जो है ये प्रारूपिक तत्व में आता है, ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है? तो इसमें से कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक है? तो यहाँ पर जो है आपका ब्रोमीन जो है ये आपका जो है अधिक विद्युत ऋणात्मक है। नेक्स्ट है आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर प्रवृत्तियों के बारे में कौन सा कथन जो है वो असत्य है? यहाँ पर फ्रेंड्स असत्य की बात की गई है तो परमाणु जो है आसानी से इलेक्ट्रॉन त्याग देता है। सी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि हमसे असत्य पूछा गया है। बाकी के तत्वों की जो धात्विक प्रकृति है वो घटती है, संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो बढ़ जाती है, इसके जो इनके जो है ऑक्साइड अधिक अम्लीय हो जाते हैं। तो ये चीज़ें जो है आवर्त सारणी के अनुसार सही हैं और बाकी का जो है आपका सी नंबर ऑप्शन जो है वो गलत था, इसीलिए यही आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है तत्व एक्स और एक्स सी एल टू सूत्र वाला एक क्लोराइड बनाता है जो एक ठोस है तथा जिसका गलनांक अधिक है। आवर्त सारणी में यह तत्व संभवतः किस समूह के अंतर्गत होगा? तो ये जो है आपका किस समूह के अंतर्गत होगा? तो यहाँ पर जो है बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मैग्नीशियम। नेक्स्ट है आवर्त टू में उपस्थित तत्व का बाह्य की जो है बाह्यतम कोश होगी, तो आवर्त टू की जो है एल कोश होगी, बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व द्वितीय समूह का तत्व है? तो निम्नलिखित में से कौन सा तत्व ऐसा है जो द्वितीय समूह का तत्व है? तो यहाँ पर जो है आपका एम जी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास टू कॉमा एट युक्त तत्व को आप किस समूह में पाते हैं? तो टू कॉमा एट को जो हम लोग जो है समूह अठारह में जो है पाएंगे, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है क्षारीय क्षारीय धातुएं हैं, तो क्षारीय धातुएं हैं क्या हैं? तो यहाँ पर जो है आपका सही आंसर होगा lithium, sodium, potassium. B number option जो है ये सभी क्षारीय धातुएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन नहीं खोता है? तो आसानी से इलेक्ट्रॉन ना खोने वाला तत्व जो है वो है आपका फ्लोरीन। बी नंबर आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से तत्वों का कौन सा समूह धात्विक गुणों के बढ़ते हुए क्रम में लिखा गया है? तो यहाँ पर जो है आपका बेर, barium, magnesium, calcium, A number जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स एनसीईआरटी टेंथ क्लास के जो भी आपके रासायनिक विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न बन रहे थे तो उन सभी प्रश्नों को हमने इस वीडियो में देखा। इसी प्रकार से एक जो है फिजिक्स का और बायोलॉजी का वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। Thank you.